Hello friend, तो मार्च की बम्पर भर्तियों की बहुत सारी वैकेंसी की अपडेट में आपका स्वागत है। इसमें मैं आपको कम से कम बहुत सारी वैकेंसीज़ बताने वाली हूँ जो कि बस मतलब ट्रेंड में ही होने वाली हैं। अभी बहुत अच्छी अच्छी वैकेंसी है इसके अंदर, हर अलग अलग वैकेंसी है, कुछ रेलवे की, कुछ आर्मी की, कुछ मतलब बहुत सारी वैकेंसी है। हाँ, वो vacancies Indian railways requirement board की तरफ से है। फर्स्ट जो वैकेंसी हमारी इंडियन रेलवे की तरफ से होने वाली है, इसके अंदर जो पोस्ट है वो टेक्नीशियन की रहने वाली है। एंड इसके अंदर नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात करें और इसमें जितनी भी वैकेंसी बताई जा रही है, कुछ ऐसा नहीं है कि आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, नहीं, ऐसी वैकेंसी है जिसमें टेंथ ट्वेल्थ भी है तो भी काम चल जाएगा, कोई इतनी हाई क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी जो है नाइन थाउजेंड रहने वाली है, यानी कि आप वैकेंसी से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ज़्यादा वैकेंसी इसके अंदर होने वाली है। सैलरी की बात करें तो इसके अंदर उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये के बीच में आपकी सैलरी का क्राइटेरिया रहने वाला है, जो कि अगर एक टेंथ के बेस पे देखी जाए तो काफ़ी अच्छी सैलरी का क्राइटेरिया माना जाता है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितनी है तो अगर आप टेंथ पास हैं तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, प्लस आपके पास आईटीआई होना चाहिए तो आप इसके लिए हंड्रेड परसेंट अप्लाई कर सकते हैं। एज कितनी चाहिए तो एटीन से थर्टी के बीच में अगर आपकी एज है तो आप इसके लिए ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट इसके अंदर अगर हम देखें वन सेकेंड, नेक्स्ट आपकी एप्लीकेशन फ़ीस कितनी रहने वाली है तो अग ये जो फ़ीस है ये आपकी रिफंडेबल फ़ीस होने वाली है। वहीं अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं यानी कि you are candidate हैं, अनरिजर्व कैटेगरी से हैं, प्लस ओबीसी हैं, ईडब्ल्यूएस हैं, तो आपकी पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस होने वाली है, जिसमें फोर हंड्रेड आपकी रिफंडेबल होगी। एंड सेकंड अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं जैसे कि S C, S T, P H, female candidate है तो आपकी ढाई सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस होने वाली है और ढाई सौ ही रिफंड हो जाएगी इन कैटेगरीज वालों को। पेमेंट आप ऑनलाइन मोड में करेंगे, सिलेक्शन आपका कंप्यूटर बेस होने वाला है। अप्लाई आप ऑनलाइन मोड में कर सकते हैं, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, डायरेक्ट आपका Document Verification होगा। उसके बाद जॉब लोकेशन आपकी ऑल इंडिया में रह सकती है। ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो Indian railways dot government dot in और दूसरी ऑफिशियल वेबसाइट है requirement R R B dot in, इसकी सेकेंड ऑफिशियल वेबसाइट है। नेक्स्ट जो है बी एस एफ यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का होने वाला है। ये भी एक काफ़ी अच्छी government vacancy and reputed vacancy तो ऑलरेडी है ही। पोस्ट की इसके अंदर बात करें तो कांस्टेबल की पोस्ट रहने वाली है, दो हज़ार एक सौ चालीस वैकेंसी है, टू थाउजेंड प्लस होने वाला है, जिसमें कि अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो मेल कैंडिडेट के लिए one thousand seven hundred twenty three रहने वाला है। एंड अगर आप फीमेल कैंडिडेट है तो फोर हंड्रेड सेवनटीन vacancies आपके लिए रखी गई हैं। नेक्स्ट इसके अंदर हम देखेंगे कि आपकी सैलरी का क्रैक क्राइटेरिया रहने वाला है, जैसे कि ऑब्वियसली इसमें भी टेंथ पास चाहिए तो इसमें भी सैलरी अच्छी है। टेंथ के बेस पे इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेके sixty nine thousand one hundred यानी कि उनहत्तर हज़ार सौ रुपये के बीच में आपकी सैलरी रहने वाली है। क्वालिफिकेशन बस आपका टेंथ प्लस आईटीआई है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अठारह साल से लेके पच्चीस साल के बीच में अगर आपकी एज है तो आप इसके लिए अप्लाई भी कर पाएंगे और दोनों के लिए चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो एटीन टू ट्वेंटी फाइव ही एज लिमिट रहने वाली है।
एप्लीकेशन फ़ीस कितनी है? कुछ कैटेगरीज़ के लिए तो फ्री है, बट कुछ कैटेगरीज़ के लिए थोड़ी सी फ़ीस है। लाइक जैसे कि अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं, ओबीसी कैंडिडेट हैं, ओबीसी यानी कि और सेकंड ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है तो आपकी सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रखी जाएगी। और अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं, जैसे कि S C, S T female candidate है, तो आपसे कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे नहीं ली जाएगी। सिलेक्शन आपका रिटन एग्जामिनेशन बेस होने वाला है, physical standard test, physical efficiency test, trade test, medical test and document verification, then आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आप इसके लिए ऑनलाइन मोड में कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हम वैकेंसी देखेंगे वो हमारी है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से और ये पुलिस डिपार्टमेंट के लिए होने वाली है। इसके अंदर जो पोस्ट है कांस्टेबल की रहने वाली है और वैकेंसी भी इसमें कम नहीं है, भरमार है वैकेंसी की, छः हज़ार से भी ज़्यादा वैकेंसी है, यानी कि सिक्स थाउजेंड एवरेज वैकेंसी है। सैलरी आपकी यहाँ पे इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेके उनहत्तर हज़ार सौ रुपये के बीच में रहने वाली है। लेकिन इसमें क्वालिफिकेशन आपका 12th पास होने वाला है। तो मैंने जैसे कि कहा था टेन ट्वेल्व से ज़्यादा हाई फाई नहीं जाने वाला, तो ऑब्वियसली उसी क्राइटेरिया में अब तक चल रहा है। एटीन टू ट्वेंटी फाइव आपकी एज होनी चाहिए, अठारह से पच्चीस साल के बीच में अगर आपकी एज है तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। एंड एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आपकी सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाली है। एंड अगर आप S C, B C, E W S candidate हैं हरियाणा के तो पच्चीस रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाली है, समझ सकते हो। और अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आप और हरियाणा के हैं तो आपकी कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगने वाली, एक रुपया भी आपका नहीं लगने वाला है। सिलेक्शन की बात करें तो रिटन टेस्ट होगा एंड then physical test होगा, देन इसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आप ऑनलाइन मोड में कर सकते हैं। जॉब लोकेशन आपकी हरियाणा में ही रहने वाली है। ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो W W dot H S S C dot government dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ से आप जाके रीड आउट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट इसके हम बात करेंगे सी आर पी एफ की, यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की। इसके अंदर भी कांस्टेबल की पोस्ट है एंड इसके अंदर वैकेंसी ओ माय गॉड लाख में है, one lakh twenty thousand twenty nine thousand nine hundred twenty nine vacancy होने वाली है। एंड इसके अंदर मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप मेल कैंडिडेट है तो one lakh twenty five thousand two hundred sixty two vacancy रहने वाली है एंड फीमेल की बात करें तो four thousand six hundred sixty seven vacancy आपकी इसके अंदर रहने वाली है। नेक्स्ट इसके अंदर हम देखेंगे आपकी सैलरी कितनी होगी, तो इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये के बीच में आपकी सैलरी का क्राइटेरिया रहने वाला है। Qualification as usual tenth pass चाहिए एंड इसमें एज लिमिट की बात करें तो अठारह से तेईस साल के बीच में अगर आपकी एज है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। एंड एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं, ओबीसी कैंडिडेट हैं, ई डब्ल्यू एस हैं तो आपकी सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी। और अगर आप S C, S T female हैं तो आपकी कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस आपसे नहीं ली जाएगी। फ़ीस आप ऑनलाइन मोड में इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे आपका एक रिटन टेस्ट चाहिए होगा। रिटन टेस्ट के बाद आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के बाद आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा एंड देन उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन लिया जाएगा। देन इसके बाद आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आप ऑनलाइन मोड में कर सकते हैं। एंड फिर भी कोई भी डाउट है इन सारी वैकेंसियों से रिगार्डिंग, किसी भी वैकेंसी से तो आप ऑब्वियसली कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और मैंने इसके अंदर जितनी भी वैकेंसीज बताई हैं सारी टेंथ ट्वेल्थ हैं, इससे आगे नहीं गई है, किसी ने ग्रेजुएशन को टच भी नहीं किया है। तो आप समझ सकते हैं एक अच्छा क्राइटेरिया आप सभी के लिए होने वाला है। एंड इसके अंदर जो हरियाणा का था इसके लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड से अप्लाई किया कर सकते हैं। अगर आप हरियाणा के रेजिडेंस हैं तो आप ऑफलाइन करिएगा, एंड अगर आप हरियाणा के नहीं हैं, अदर किसी स्टेट से हैं तो आप ऑनलाइन करिएगा, क्योंकि सभी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड आपको इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना है, क्योंकि मार्च में सारी वैकेंसी जो हैं अपकमिंग है। आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा नोटिफिकेशन है जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, इवन जो तैयारी कर चुके हैं या फिर उनकी जितनी इस समय रेज्यूम यानी कि चल रही है, तो उन सभी के लिए नोटिफिकेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। एंड इसकी इस वीडियो के अंदर जितनी भी वैकेंसी ली है सारी रेपुटेटेड अच्छी खासी वैकेंसीज़ हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा। Thank you.